Retinol vitamin A का एक ऐसा डेरिवेटिव जो कि आपके स्किन के कोलाजन के ब्रेकडाउन को स्लो डाउन करता है, आपकी स्किन को इलास्टिसिटी देता है, फर्मर बनाता है, प्लम्पर बनाता है, इन शॉर्ट इसको यूथफुलनेस देता है। कोरियन कॉस्मेटिक इंडस्ट्री का सबसे इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट होने की वजह से वो क्लेम करते हैं कि आपको ग्लास स्किन दे सकते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि retinol का इस्तेमाल एस्पायरिंग मदर्स, प्रेग्नेंट वुमेन और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स को कंप्लीटली प्रोहिबिटेड होता है, क्योंकि ये शोध किया जा चुका है कि भले आप पी साइज retinol अपने पूरे चेहरे पर इस्तेमाल करते हैं कि फीटस को इससे परेशानी हो सकती है। जी हाँ, तीन महीने पहले आपको बोल दिया जाता है कि आप retinol का इस्तेमाल बंद कर दीजिए। तो आप समझिए कि ऐसी चीज़ का इस्तेमाल अगर आपके फीटस के लिए मुश्किल है तो आपके लिए in the long run health में कैसे हेल्पफुल हो सकता है। मैं इसके खिलाफ नहीं हूं, क्या पता फ्यूचर में हमें भी retinol का इस्तेमाल करना पड़े, पर मैं बस इतना कहना चाहती हूं कि सोचिए, समझिए, प्रश्न कीजिए, इसके बारे में पढ़िए और उसके बाद इस्तेमाल में लाइए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। किसी भी चीज़ के बारे में पढ़ने से आप स्किन केयर एक्सपर्ट नहीं बन जाते, लेकिन जो चीज़ आप यूज़ करने वाले हैं उसकी ताकत आपके प्रति आप बढ़ा देते हैं। भाई हम एक्सपीरियंस कर चुके हैं इसीलिए आपको बता रहे हैं। तो अगर आप इतने ताकतवर हैं कि आप विश्वास कर सकें इन रेमेडीज़ पर, मुझ पर, तो आइए जानते हैं कि कैसे प्लांट बेस्ड तरीके को इस्तेमाल करके, जिसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप अपनी त्वचा को यूथफुल बना सकते हैं, एकदम खिंचा खिंचा सॉफ्टर एंड प्लम्पर बना सकते हैं और ये प्रत्यक्ष रिजल्ट आप खुद देखेंगे। आइए जानते हैं what all needs to be done. नमस्कार और स्वागत करती हूँ अपने पूरे परिवार का उनके अपने चैनल preity prerna पर, जहां पर आज हम जान रहे हैं कि retinol का नेचुरल सब्स्टिट्यूट क्या हो सकता है और कैसे आप उसको इस्तेमाल में ला सकते हैं अपनी स्किन को यूथफुल करने के लिए। तो हमेशा की तरह step number one is going to be washing your face. अगर आप मेकअप का इस्तेमाल करते हैं तो प्लीज़ डबल क्लेंसिंग कीजिए, यानी कि पहले कोई फेस ऑयल अच्छे से मसाज कीजिए और उसके बाद Face wash से अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लीजिए ताकि कोई भी रेसिड्यू आपके चेहरे पर ना रहे। Step number two is going to be एक मास्क जो कि आपकी स्किन पर नेचुरली वो सारा काम करता है जो retinol आपकी स्किन के लिए करता है, जिसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए Mulethi powder, जिसको अंग्रेजी में हम लिकराइस पाउडर के नाम से जानते हैं। इसके बारे में इसकी जो गुणवत्ता है ये ना सिर्फ आयुर्वेद बल्कि चाइनीज मेडिसिन भी करती है। जी हाँ, जाकर पढ़िए इसके बारे में कि ये आपके open pores, excessive oil production, pigmentation, scar marks, आपके कॉम्प्लेक्शन करेक्शन, इसको नेचुरल स्किन वाइटनिंग एजेंट कहा जाता है। जी हम नहीं कह रहे हैं, कहा जाता है, आप जाकर देख सकते हैं। And the best part is कि इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। जी हाँ, बाकी सारी की सारी चीज़ें जो हम यूज़ करते हैं वो कहीं ना कहीं स्पाइसेस की कैटेगरी में आता है, जिसका थोड़ा सा you know स्ट्रॉन्ग इफेक्ट होता है आपकी स्किन पर, लेकिन ये बहुत कमाल का है। There is no problem at all. तो इसके बारे में आप डेफिनेटली पढ़िए, समझिए और फिर इस्तेमाल में लाइए। पर क्योंकि ये पाउडर है तो एज इट इज़ तो यूज़ हो नहीं सकता। इसको एक पेस्ट में तब्दील करने के लिए यहाँ पर आपको यूज़ करना है टमेटो जूस। आप एक अच्छा सा टमाटर ले लीजिए, लाल लाल सा, और उसको अच्छे से ग्राइंड करके उसका जूस एक्सट्रैक्ट कर लीजिए। इससे आप अच्छे से एक पेस्ट बना लेंगे। टमाटर का जो लाइकोपीन एजेंट होता है ना, जिसको लाल रंग देता है, इसका विटामिन सी कंटेंट, इसका जो स्किन स्ट्रेचिंग एजेंट ये है, ये तो आपको ट्राई करके ही पता चलेगा, कोई भी आपको नहीं समझा सकता, क्योंकि ये आप इतने सारे you know vitamin C serum में इन्वेस्ट करते हैं, उनको लगाने के बाद का रिजल्ट और इसको यूज़ करने के बाद का रिजल्ट, मैं आपको सच बता रही हूँ, बहुत ज़्यादा मैच करता है। तो ओनली थिंग इज कि आप इसको रोज़ यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं विटामिन सी है, नेचुरल एजेंट है, थोड़ा सा स्ट्रॉन्ग है। तो मैं आपको आगे बताऊंगी कि एज अ ब्लेंड आप इसको कैसे कैसे इस्तेमाल में लेकर आएंगे। तो दोनों को अच्छे से मिला के एक पेस्ट बना लीजिए और अच्छे से अपने चेहरे पर लगा लीजिए। ना ये जो पेस्ट आपने बनाया है ये अपने आप में आपकी स्किन को यूथफुल देने के लिए सक्षम है, लेकिन हम आपको श्योर शॉर्ट रिजल्ट देंगे, इसीलिए आगे चलकर हम एक और स्टेप करने वाले हैं, एक्चुअली दो और स्टेप करने वाले हैं। तो जस्ट स्टे ट्यून्ड। इसको अपने पूरे चेहरे पर लगा लेने के बाद आप इसको रहने देंगे for approximately five to seven minutes, sufficient time कि जो टमाटर का जूस है वो भी और जो Mulethi powder है वो भी अपना जो काम है, जो मैजिक है वो आपकी स्किन पर दिखा सके और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स दे सके। इसके पश्चात आप अपनी स्किन को अच्छे से वॉश कर लेंगे, इस मास्क को अच्छे से हटा लेंगे। किसी भी पॉइंट पे अपनी स्किन को स्क्रैच मत कीजिए, you know miss handle मत कीजिए। बहुत जेंटली माइक्रो soft towel या फिर मेकअप रिमूवर पैड्स जो आए हैं, दे आर जस्ट परफेक्ट. इससे क्लीन कर लीजिए एंड अच्छे से पैड ड्राई कर लीजिए। स्टेप नंबर थ्री के लिए आपको यूज करना है retinol, not the literal one, plant based retinol. ये मैं नहीं कह रही हूँ, ये उपाधि इसको मिली हुई है क्योंकि ये बहुत लाइट होता है, लिटरली कैरियर ऑयल होता है और स्किन की कई सतह नीचे तक जाकर आपको ऑप्टिमम हाइड्रेशन प्रोवाइड करता है। जी हाँ, ये है Rose Hip Oil. गुलाब के नीचे जो स्वोलन पार्ट होता है जिसमें सीड्स होते हैं, इन्हीं सीड्स और लीव से एक्सट्रैक्ट किया जाता है Rose Hip Oil. ये बहुत ही लाइट ऑयल होता है और इसकी अगर मैं आपको बखान करूँ ना कि क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, you will be amazed और आप खुद बोलेंगे अरे फिर तो यूथफुल स्किन हो ही जाएगी। Rose hip oil is loaded with skin nourishing vitamins and fatty acids. इसके जो एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं ये आपकी स्किन के मॉइस्चर को लॉक करके इतना हाइड्रेट करते हैं कि आपकी स्किन अपने आप ही ब्राइटन हो जाती है, कोलेजन फॉर्मेशन काफ़ी अच्छा हो जाता है और जितनी भी इन्फ्लेमेशन आपकी त्वचा पर है वो सबसाइड हो जाती है। ना सिर्फ ये, ये आपकी स्किन को सन डैमेज से प्रोटेक्ट करता है, पिगमेंटेशन, hyperpigmentation से प्रोटेक्ट करता है, साइंस ऑफ एजिंग को आपकी स्किन पर नहीं आने देता और स्किन एजिंग को बहुत हद तक डिले करता है। अब आप बताइए कि ये मैजिक है या नहीं। तो जो भी स्किन, अ, Rose Hip Oil आपके आसपास अवेलेबल है, कुछ जो मैंने यूज़ किए हैं, मैं कंफर्टेबल हूँ, उनके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप जाकर इन्हें ट्राई कर सकते हैं। जस्ट फ्यू पंप्स आपको अपने हाथों में लेना है, दो से तीन इज सफिशिएंट, और अच्छे से अपने स्किन पर मसाज करना है ताकि, देखिए पावरफुल तो ये ऑयल है कि अपने आप ही आपकी स्किन पर पेनिट्रेट कर सकता है, बट बाय मसाजिंग आप ब्लड का सर्कुलेशन बुलाते हैं ताकि वो एब्जॉर्प्शन जल्द से जल्द हो सके और जो रिजल्ट्स हम चाहते हैं वो जल्दी आप अचीव कर पाएं। जब आपको इत्मीनान हो जाए कि हमने ये पूरा का पूरा मैजिक अपनी स्किन पर अच्छे से डिपॉजिट कर दिया है, किसी भी पार्ट को आप मिस नहीं करेंगे, आप आंखों पर भी अच्छे से अप्लाई करेंगे ताकि वो जो यूथफुलनेस है वो आपकी आंखों से भी रिफ्लेक्ट हो और अच्छे से रहने देंगे। इसके बाद फॉर द लास्ट स्टेप हम एक क्रीम प्रिपेयर कर रहे हैं। आप इसको क्रीम बोल लीजिए, मिक्सचर बोल लीजिए, मॉइस्चराइजर बोल लीजिए, जो बोलना है बोल लीजिए, क्योंकि इसकी ताकत में कोई कमी नहीं आएगी। तो ये हम प्रिपेयर कर रहे हैं जिसको आपको इस मसाजिंग के बाद अपनी स्किन पर डिपॉजिट करना है। इसको प्रिपेयर करने के लिए स्टेप नंबर वन, आपको double boiler method, uh, you know prepare करना है। एक कढ़ाई ले लीजिए, इसमें पानी डाल दीजिए, एक इन्वर्टेड कटोरी रख दीजिए और इस पर आप एक ग्लास का बोल रख दीजिए जिस पर हम सारे इन्फ्यूजन्स करेंगे। जब पानी बॉईल होगा तो जो ग्लास बोल है वो भी बॉईल, मतलब वो भी, अ, गर्म होगा और जो भी चीज़ें हम इन्फ्यूज कर रहे हैं वो अच्छे से आपस में मिक्स हो पाएंगी। For the preparation of the cream सबसे पहले आपको लेना है दो बड़े चम्मच Almond Oil. जितनी चीज़ें मैंने पूरी वीडियो में कही हैं या मेंशन भी करी हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप जाकर चेकआउट कर सकते हैं। बादाम का तेल is another name, is synonym for vitamin E. जी हाँ, तो अलग से आपको Vitamin E ऐड नहीं करना है। ज़्यादा मॉइस्चर चाहते हैं तो ऐड भी कर सकते हैं, ऐसी कोई परेशानी नहीं है। बट बादाम का तेल जो नरिशमेंट आपकी स्किन के लिए रखता है कोई ऑयल नहीं रखता। लेकिन अगर आपको कोई और ऑयल पसंद है कि नहीं हम उसमें इन्फ्यूजन करना चाहते हैं, गो फॉर इट। थिक नहीं होना चाहिए, लाइटर नट्स या फ्रूट ऑयल होना चाहिए, आप ले सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है एक बड़ा चम्मच ग्लिसरीन। जी हाँ, वही ग्लिसरीन जो कि आपकी त्वचा को वो प्लम्पनेस देता है। हम सभी जानते हैं कि यह हाइलुरोनिक फैमिली को बिलोंग करता है, तो हाइड्रेशन के लिए तो हम इस पर शक कर ही नहीं सकते हैं। इसके बाद आपको इसमें ऐड करना है अप्रॉक्सीमेटली एक से डेढ़ चम्मच गाजर का जूस। जी हाँ, गाजर के जूस में कितना सारा विटामिन ए होता है ये तो मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है। Through out the winter season बहुत सारा गाजर खाइए, गाजर का, अ, सूप पीजिए, गाजर का जूस पीजिए, टॉपिकली जैसे हम क्रीम बना रहे हैं ये लगाई है। और Vitamin E की कमी आपके अंदर होगी नहीं, तो जो भी हम प्रोसीजर कर रहे हैं वो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आपको दिखाएंगे। अच्छे से इसको मिक्स होने दीजिए, क्योंकि डबल बॉयलर मेथड है तो इन्फ्यूजन थोड़ा स्लो होता है, तो पेशेंस रखिए और अच्छे से इसको मिलाते रहिए। जैसे ही आपको दिखे कि ये तीनों ही चीज़ें मिलकर अच्छे से एक सार टाइप्स हो गई है, मतलब बिल्कुल एक सार तो नहीं हो सकती, ऑयल एंड वाटर है, लेकिन हाँ अगर आपको दिखे कि हाँ अच्छे से ब्लेंड हो चुका है, इसमें आपको लेना है एक तिहाई चम्मच। अब मैं आपको तीन ऑप्शन दे रही हूँ, तीनों में से एक लेना है, ठीक है। एक तिहाई चम्मच या तो आप इसमें लेंगे कॉर्न स्टार्च, या फिर एक तिहाई चम्मच आप लेंगे अरारोट। अरारोट जो होता है ना, जो आप घर में चीज़ों को थिक करने के लिए यूज़ करते हैं वो, या फिर ज़ैंथन गम। मेरे पास ज़ैंथन गम थी इसलिए मैं उसी का इस्तेमाल कर रही हूँ जो बेकिंग के लिए इस्तेमाल की जाती है, लेकिन I would, मेरे पास ये अवेलेबल था तो मैंने यूज़ किया। I would suggest कि आप कॉर्न स्टार्च यूज़ कीजिए, क्योंकि I know my family की चिप चिप लग रहा है, कुछ रेजिड्यू रह गया, समथिंग और द अदर, आपको परेशानी होती है, तो कॉर्न स्टार्च सबसे अच्छा विकल्प है। क्योंकि मैंने यहाँ ज़ैंथन गम यूज़ किया था तो जो गाजर वाला पार्ट है, गाजर का जूस, वो जेल में तब्दील हो जाता है और अच्छे से मिक्स करने पर ये कुछ इस प्रकार से प्रतीत होता है, क्योंकि जो गाजर वाला पार्ट है वो जेल में तब्दील हो गया है, वो जेली बेली टाइप हो गया है, स्टिकी हो गया है। आप इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। अगर आप चाहते हैं इस पॉइंट पर आप और ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम। अच्छे से मिक्स कीजिए, टेक योर टाइम कि जितना एक सार आप कर सकें उतना आप कर लीजिए और उसके पश्चात आप गैस बंद कर दीजिए और इसको ठंडा होने के लिए रख दीजिए। जब ये ठंडा हो जाएगा आप इसकी कंसिस्टेंसी को ट्राई कर सकते हैं। यहाँ मैं आपको दिखा रही होंगी कि जो ऑयल है वो तो इतना शाइन आपकी त्वचा को देगा, इतना मॉइस्चर आपकी स्किन को देगा, लेकिन जो गाजर वाला पार्ट है जो जेल में तब्दील हो गया है वो अलग से स्टिकी रहेगा। ठीक है, ये आपको मॉर्निंग आवर्स में करना नहीं है, आप नाइट आवर्स में इसको करेंगे ताकि मैक्सिमम आपकी स्किन पर ये रह सके और रात भर वो रिपेयर प्रोसेस आपकी स्किन पर हो सके और आपकी स्किन यूथफुल रिपेयर की जा सके। ठीक है, तो अगर ये जेल से अगर आपको परेशानी नहीं है तो एज इट इज़ उसको बॉटल में स्टोर कर दीजिए जिसमें आप कन्वीनियंट हैं। अदरवाइज आप इसको एक बहुत ही छोटे मसलिन क्लॉथ से छान कर सिर्फ ऑयल ले लीजिए। इट्स कंप्लीटली अ चॉइस, जैसे आप कंफर्टेबल हैं। I would say as it is ले लीजिए, क्योंकि जेल के अंदर भी काफ़ी सारा ऑयल होता है जो आप वेस्ट नहीं करना चाहेंगे। तो अच्छे से इसको एक कंटेनर में स्टोर कर लीजिए और इसके बाद जब आपने Rose Hip Oil की अच्छे से मसाज कर ली है, आप यही लेंगे क्रीम और अच्छे से अपनी स्किन पर दोबारा से इसको लगा लेंगे एंड यू आर डन। आपको कोई एंटी एजिंग सीरम नहीं लगाना, कोई महंगे महंगे एक्सपेंसिव सीरम्स नहीं लेने, कुछ नहीं करना, बस ये तीन स्टेप कर लीजिए, Face wash, mask, rose hip oil का मसाज और फिर ये।
आप देखेंगे within two to three days आपकी स्किन पर जो रेडियंस होगा, जो ग्लो होगा, वो तो कमाल का होगा। मुझे बहुत सारे मैसेजेस आ रहे हैं कि हम धूप सेक रहे हैं तो हमें टैन हो रहा है। भाई मुझे भी टैन हो रहा है, कोई परेशानी नहीं है, आराम से धूप सेकिए, अपनी बॉडी को विटामिन डी दीजिए। ये मौसम की डिमांड है, बॉडी की डिमांड है, तो अभी आपको करना ही पड़ेगा। बाद में हम टैन हटाते रहेंगे, राइट। लेकिन ये अगर आप करते रहते हैं प्रोसेस, तो आपकी स्किन का जो यूथफुलनेस है वो इन द लॉन्ग रन आपको बहुत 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 मेस्मराइजिंग रिजल्ट्स देने वाला है। तो आज ही से सामान को बटोरिए, इसको बनाना शुरू कीजिए और फिर लगाना शुरू कीजिए। And I am pretty sure you will be amazed to see the results. अगर प्रस्तुति पसंद आई है तो do give it a thumbs up. Channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। मैं आप सभी से मिलती हूँ अपनी अगले वीडियो में। Till then take really good care of yourself. और 2023 कैसा रहा हमें नीचे लिखकर अवश्य बताइएगा, और 24 की क्या-क्या तैयारियां हैं वो भी। Lots of love. बाल खोलिए, बैंड लगाइए, lip balm. Let's start. Sorry for the बाल।